प्यार का तरका को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइगन को भी प्रेस कीजिएगा, इससे मेरा आने वाला हर वीडियो आपको तुरंध ही मिल जाएगा, तो आईए शुरू करते हैं आज की रेसिपी, आज बनाएंगे पिस्ता आइस क्रीम शेक, पिस्ता आइस क्रीम शेक बनाने के लिए ये दिखिए मैंने 1 फोर्थ ये कच्छे वाले जो पिस्ते होते हैं, इनको एक घंटा पहले गुलगुने पानी में भीगा दिया था, ये फूल के इतने बड़े हो जाते हैं, फिर इनके उपर से इस तरीके से छिलका उतार दिया, अब इनसे पिस्ता आइस क्रीम शेक तयार करेंगी, एक ग्राइंडिं जाड ले ले, इसमें ये पिस्ते डाल देंगे, दो टेबल स्पून इसमें शेहद डालेंगे, शेहद की जगा आप चीनी भी डाल सकते हैं, ये देखिए, ये वन एंड हाफ कप मिलक है, ये फूल फेट मिलक है, अभी पहले इसमें थोड़ा सा डालेंगे, कम दूद के अच्छी तरह से ग्राइंड हो गए है, अब इसमें चार स्कूप पिस्ता आइस क्रीम डालेंगे, ये पिस्ता आइस क्रीम भी मैंने घर में बनाई है, इसका वीडियो भी अपने चेनल पे दिया हुआ है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी देदूंगी, अगर अगर बिल्कुल चिल दूद लेंगे तो हमें आइस क्यूब नहीं डालने की जरूरत है, अब इसको फिर से ब्लैंड कर लेंगे, ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से ब्लैंड हो गया है, पिस्ता आइस क्रीम शेक बनके तयार है, अब इसको सर्फ करेंगे, ये मैंने दो ग्लास पिस्ता मिल्क शेक बनाया है, जिस भी ग्लास में आपको सर्फ करना है, वो ग्लास ले लें, ये देखिए एक एक स्कूप इसमें पिस्ता आइस क्रीम और डालेंगे, अब इसमें पिस्ता शेक तोर कर देंगे, थोड़े से पिस्ता से इसको गार्निश कर देंग लीजिये बन के तयार है हमारा बहुती रिफ्रेशिंग टेस्टी पिस्ता आइस क्रेम मिलक्षे इसको जुरू ट्राइ कीजिएगा और अपने अनुभव कॉमेंट करके शेयर कीजिएगा इसको प्यार से बनाईए प्यार से पिलाईए अब आपको मेरे वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा कॉमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल प्यार का तर्का को सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक यू बाई बाई नमस्ती